तो कहानी एक लेडी टीचर की है जो अपनी एक Student के पप्पू के पीछे पागल हो जाता है। उसके साथ सोने के लिए टीचर किस हद तक जाती है आगे आपको वीडियो में पता चल जाएगा। वीडियो के बीच में कुछ कहना चाहता हूँ, यूट्यूब में नया हूँ, आप सबकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कर दें। बाकी एंटरटेनमेंट की गारंटी मेरी। मूवी की स्टार्टिंग में हम इस कहानी की मिया खलीफा को देखते हैं जिसका नाम है अनीता। आज अनीता की स्कूल में पहला दिन है। तो पहला दिन स्टूडेंट्स के साथ इंट्रोडक्शन के लिए अनीता कुछ सवाल करती है। तो मार्कस कहता है मेरा पप्पू का साइज़ बहुत बड़ा है। ये सुन के अनीता का दिल गार्डन गार्डन हो जाता है और मार्कस के पप्पू से मिलने के लिए उतावला हो जाता है। क्योंकि अनीता की हस्बैंड की जवानी हो गई है ठंड, इसीलिए अनीता को चाहिए एक नया। एक दिन सुबह जब अनीता जॉगिंग के लिए जाती है तो उसे महसूस होता है कि उसे कोई फॉलो कर रहा है और जॉगिंग से घर लौटते उसे एक चिट्ठी मिलता है जिसमें लिखा होता है आज सुबह तुम जॉगिंग ड्रेस में माल लग रही थी। और स्कूल जाके अनीता देखता है मार्कस किसी के साथ फाइट कर रहा है, जिस फाइट में मार्कस को थोड़ा बहुत चोट भी लगता है। और जब अनीता मार्कस को फास्ट एड करता है तभी मार्कस अनीता को सीड्यूस करने लगता है। तभी उनमें किस होने वाला होता है कि बीच में एक चोमू टपक पड़ता है, जिस वजह से उन दोनों के बीच कुछ नहीं हो पाता है। जिसके बाद अनीता मार्कस को टेक्स्ट करके कहता है कि आज जो हुआ है वो भूल जाओ, और तभी मार्कस अपना पप्पू का फ़ोटो भेज देता है। ये देख के अनीता, एक दिन मार्कस का पेरेंट्स स्कूल में आने से पता चलता है अनीता तो मार्कस की मॉम की स्कूल फ्रेंड है। पीटीएम मीटिंग के वक्त मार्कस अनीता के पैर में पैर डाल के सीड्यूस करने का कोशिश करता है ताकि ये मीटिंग जल्दी ख़त्म हो जाए। स्कूल छुट्टी के बाद जब अनीता घर जा रही थी, मार्कस तभी अचानक अनीता के गाड़ी के अंदर आके बैठ जाता है और यहाँ ये दोनों फर्स्ट टाइम इंटीमेट होता है। बस यहाँ से इनका रिलेशन शुरू। इसके बाद हमेशा ही इन दोनों के बीच
टपाटप टपाटप।
और हमेशा ही टपाटप होने के कारण मार्कस अनीता से बोर हो जाता है। लेकिन अनीता को तो चाहिए मार्कस का पप्पू। तो एक दिन अनीता को बहुत क्रेविंग होता है तो मार्कस को टेक्स्ट करके कहता है मेरे घर पे आ जाओ, कोई नहीं है। लेकिन मार्कस बास्केटबॉल का बहाना देके इग्नोर कर देता है। धीरे धीरे अनीता समझ जाती है कि मार्कस उसे इग्नोर कर रहा है और मार्कस अभी किसी और को डेट कर रहा है। अनीता से और खुद को संभाला नहीं जाता तो अनीता सीधा मार्कस के घर चला जाता है। और जब मार्कस फ्रेश होने के लिए बाथरूम में जाता है तो अनीता भी टॉयलेट का बहाना करके उसके बाथरूम में घुस जाता है, जहां उन दोनों के बीच और एक सेशन हो जाता है। इधर मार्कस स्कूल नहीं आने से अनीता होती है परेशान। मार्कस को टेक्स्ट करके पूछता है कहाँ हो मेरी जान। मार्कस कहता है अभी मेरा तबीयत ख़राब है, मैं सात दिन स्कूल नहीं आऊँगा। जिसके बाद अनीता लगातार कॉल मैसेज करती रहती है, लेकिन मार्कस उसका रिप्लाई नहीं देता है, जिससे अनीता परेशान होकर डायरेक्ट मार्कस से जाके पूछती है क्या बात है, आजकल ना तुम मिलते हो ना ही तुम्हारे पप्पू से मिलाते हो, दिल भर गया मुझसे। तो मार्कस कहता है देखो आंटी, हम दोनों के बीच अभी कुछ नहीं हो सकता और वैसे भी मैं अभी मीना से प्यार करता हूँ। ये सुन के अनीता का दिल बैठ जाता है और मार्कस के फ़ोन से मीना की कुछ न्यूड फ़ोटोज़ सोशल मीडिया पे अपलोड कर देता है, जिससे मीना बहुत रोती है। और अनीता उसे जाके कहती है ये सब मार्कस ने किया है, मार्कस बहुत ख़राब लड़का है, तुम उससे ब्रेकअप कर लो। इतना सब करने के बाद भी मार्कस और मीना के बीच ब्रेकअप नहीं होता है और ये देख के अनीता का खून खौल जाता है। एक दिन मार्कस फुटबॉल खेल रहा था और अनीता उससे जाके कहती है, मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। ये सुन के मार्कस का दिल, दिमाग, फेफड़ा सब कुछ टूट जाता है और मार्कस दबा के रोता है। यहाँ अनीता मार्कस से कहती है, तुम टेंशन मत लो, मैं ये बात किसी को नहीं बताऊँगा, बस मैं जब जब बुलाऊँ तब तब मेरे पास आके मुझे देते रहना। और ये कह के ही फोर्सफुली मार्कस के साथ मेकआउट करने लगता है। अनीता यहाँ प्रेगनेंसी का नाटक करती है ताकि मार्कस को ब्लैकमेल करके जब जब उसका मन करे तब तब वो मार्कस की ले पाए। और दूसरे दिन मार्कस अपनी मॉम को सब सच बता देता है। तो मार्कस की मॉम अनीता के पास आके कहती है, मेरे बेटे से दूर रह डायन। और यहाँ से ही मार्कस और अनीता के रिलेशनशिप के बारे में पूरा स्कूल जान जाता है, जिसकी वजह से अनीता की हस्बैंड भी अनीता को घर से बाहर निकाल देता है और स्कूल से भी अनीता को बाहर निकाल देता है, जिससे अनीता बिल्कुल अकेली हो जाती है और एक नया पप्पू के तलाश में निकल जाती है। और आज की कहानी यहीं समाप्त होती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे और भी तगड़ी वीडियोज़ आने वाली है।